हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Arsh tools wala में। ये machine Bosch company का drill machine है। इसका मॉडल नंबर है G S B five hundred R E. इसके साथ ये पूरा सामान एक साथ आता है। ये जो Bosch कंपनी का drill machine है ये बहुत पावरफुल मशीन होता है। हर एक घर में ये मशीन होना बहुत ज़रूरी है। रीज़न क्या है कि एक मशीन के साथ पूरा किट सेट आता है। किट सेट मतलब drill machine में बीट जो जो लगता है वो सब मिलेगा, रिंच रहेगा और वाटर लेवल रहता है, हैमर रहता है, हर एक चीज़ जो जो रिक्वायरमेंट होता है घर में हर तरह का काम के लिए वो पूरा एक ही पैकेट में रहेगा, एक ही अटैची बॉक्स में रहता है। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं खुल जा सिम सिम क्या क्या है इसके अंदर। तो ये रहा मशीन और उसका पूरा सामान। ये देखिए, ये जो drill machine है ये हैवी drill machine है, पावरफुल drill machine है। इसी के साथ मिलता है ये पूरा बीट सेट, इंची टेप, हैमर मशीन, गोटी और भी बहुत सारा चीज, सिलाई wrench, plier, level, water level. तो ये सब चीज जो आप देख रहे हैं ना, ये हर एक घर का जरूरत है। और इसमें एक सबसे बड़ा चीज है कि हर एक सामान एक ही बॉक्स में रहेगा। बीट बहुत तरह का बीट होता है, वो बहुत तरह का बीट इसमें है। जनरली क्या होता है कि नॉर्मल जो लोग होते हैं उनको पता ही नहीं होता है कि कौन-कौन सा बीट कहाँ-कहाँ यूज होता है। तो इसमें कॉम्बो बीट है, नाइफ भी है, स्क्रू बीट भी है, रिंच गोटी भी है, तो हर तरह का सामान है। अभी देखिए इसको हम लोग टेस्ट कर लेते हैं और इसका भी फंक्शन के बारे में बताते हैं, मशीन का जो पूरा डिटेल है वो बताते हैं। जैसे देखिए ये जो है ये 500 वाट का मशीन है और इसका मॉडल नंबर है G S B five hundred R E और ये किट सेट है। ये जो नेम प्लेट है इसमें पूरा डिटेल रहता है, कितना वाट का है, कितना एम्पेयर का है, कितना वोल्टेज लेता है, कि क्या मॉडल है, क्या सीरियल नंबर है, सब कुछ। अभी देखिए ये जो स्विच है ना, ये राइट लेफ्ट फॉरवर्ड रिवर्स करने का है और ये ऑन ऑफ स्विच है, रेगुलेटर स्विच है। जितना धीरे धीरे दबाएंगे उतना धीरे धीरे घूमेगा, जितना फास्ट दबाएंगे उतना फास्ट घूमेगा। मतलब आपका फिंगर टिप में ये कंट्रोल होता है। हर एक चीज़ जो है क्वालिटी बेस है। आप इसको दीवार में भी यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मल हर एक काम में ले सकते हैं। कुछ स्क्रू टाइट करना है वो भी। देखिए ये जो है ये हैमर और नॉर्मल मोड का स्विच है। अभी इसको हम लोग चेक करके दिखाएंगे कि कैसे हैमर और नॉर्मल मोड होता है।
जनरली इसमें पावर सप्लाई दे दिए हैं। अभी देखिए ये जो है ना, इसका साउंड से भी पता लगा सकते हैं। ये जो साउंड कर रहा है, इस साउंड से आपको समझ में आएगा। इस स्विच को इधर कर दीजिए, अभी ये नॉर्मल मोड में हो गया। फिर इसको वापस करेंगे तो ये हैमर मोड में हो जाएगा। तो इसके, इससे आप कंट्रोल कर सकते हैं हैमर और नॉर्मल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या है और क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये प्लायर है। प्लायर का काम आ, कोई भी वायर को कट कर सकते हैं, नट खोल सकते हैं, किसी चीज़ को चापना होता है, मोड़ना होता है। नॉर्मली यूज़ जो सबसे ज़्यादा यूजेबल सामान है वो प्लायर है। ये है सिलाई रिंच, एडजस्टेबल रिंच भी बोलते हैं इसको। अपने हिसाब से रिंच का जो नट खोलना है वो आराम से खोल सकते हैं, एडजस्ट करके आगे पीछे करके कोई सा भी नट बोल्ट खोल सकते हैं। अब जो ये थर्ड आइटम है ये है वाटर लेवल, और ये बहुत यूज़फुल आइटम है। इसकी मदद से किसी भी सामान को आप एकदम सीधा रख सकते हैं अपने हिसाब से। ऐसे नॉर्मल देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा, इसमें जो वाटर लेवल रहता है उससे देखेंगे तो एकदम ज़ीरो ज़ीरो सीधा देख सकते हैं। हर एंगल में इससे आप लेवलिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट आइटम है ये जाव हैमर। ये जो हैमर है ये नेल भी निकाल सकते हैं इससे, और कुछ पेटी वगैरह भी खोल सकते हैं, ठोक भी सकते हैं, और बहुत अच्छा स्टील का हैमर है, बहुत बढ़िया हैमर है ग्रिप के साथ। ये है गोटी सेट। जो गोटी रिंच होता है वो पूरा सेट है, और ये मशीन में लगा करके आप यूज़ कर सकते हैं। Drill machine के साथ आप इसको लगाएंगे और लगाने के बाद सब नट खोल सकते हैं, टाइट कर सकते हैं मशीन से ही। अब जो दूसरा आइटम है ये है इंची टेप। अब इंची टेप का तो काम है कोई भी चीज़ को नापना, मेज़रमेंट करना। तो इसमें फिट में भी है, मीटर में भी है, एमएम में भी है, इंच में भी है। तो एक नॉर्मल यूजेबल चीज़ है, बहुत ही अच्छा यूज़फुल वाला सामान है। इसमें हर एक सामान जो है ना ध्यान में रख करके इसमें दिया गया है कि एक घर में रेगुलर कभी भी ज़रूरत पड़ सकता है। अब देखिए ये जो इम्पोर्टेंट बात है ना, ये बीट बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। अभी ये सब जो बीट है ये सब अलग अलग मॉडल का है और कॉम्बो बीट है, मतलब आप दीवार में भी होल कर सकते हैं, लोहे में भी कर सकते हैं और लकड़ी में भी कर सकते हैं। वुड, स्टील और वाल, कंक्रीट, ये सब में आप कर सकते हैं। ये जो बीट है ये वाल के लिए नहीं है, ये बीट है वुड के लिए। इसका जो माउथ है ना, माउथ देख करके पता लगाना है। देखिए इसमें जो है सामने इसका जो मुंह रहता है माउथ, वो एक अलग टाइप में रहता है और आगे एक अलग डायमंड टिप रहता है, जिसके वजह से कंक्रीट और दीवार में हॉल होता है।
अब देखिए ये जो है ना, ये लोहा में छेद करने का है, इसका माउथ का फेस देखिए कैसा है। अभी तीनों को एक साथ रखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि क्या डिफरेंस है तीनों के मुंह में। तो आप देख ही सकते हैं कि क्या डिफरेंस है और बहुत ही आसानी से पकड़ सकते हैं। फर्स्ट वाला जो ब्लैक है वो वुड के लिए है, बीच वाला जो है वॉल और कंक्रीट के लिए है, थर्ड वाला जो है वो लोहे के लिए है। सब बीट अलग अलग है और एज पर रिक्वायरमेंट काम कर सकते हैं। और डब्बे में भी लिखा हुआ है वुड के लिए है, वॉल के लिए है, कंक्रीट के लिए और एसएस के लिए है। और ये है नाइफ, ये जो है ये एडेप्टर है, इसमें आप लगा करके हर तरह का स्क्रू बीट लगा सकते हैं। अभी देखिए जैसे ये बीट है, ये इसमें प्लस भी बीट है, माइनस भी बीट है, स्टार भी बीट है, और बहुत सारा चाइनीज़ खिलौने में स्टार बीट रहता है तो वो भी है। इसके अंदर गुल्ली भी है, अगर आप वाल में हॉल करते हैं ना तो गुल्ली लगा करके स्क्रू से टाइट कर सकते हैं। पर्दा लगाना हुआ तो उसमें भी गुल्ली लगा दीजिए, लगाने के बाद स्क्रू से टाइट कर सकते हैं। तो इस तरह से वो एक अलग आइटम भी इसमें ऐड किया हुआ है कि एक नट बोल्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं। अभी देखिए इसको लगाना बहुत ईजी है, एडेप्टर है, इसमें चुंबक रहता है, मैग्नेट रहता है, आप हल्का सा लेंगे, बाकी अपने आप उसमें खींच लेगा और एडजस्ट कर लेगा और वो गिरेगा भी नहीं। और drill machine में लगा करके टाइट कर सकते हैं, खोल सकते हैं। तो चलिए अभी दिखाते हैं कि कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये है की होल्डर, यहाँ से इसको की निकालेंगे और इसको माउथ में लगाएंगे, राइट साइड में घुमा करके इसको मुंह को टाइट करेंगे। और जब की से टाइट करेंगे ना चाबी से, तो तीनों होल में जा करके टाइट करेंगे आराम से घुमा घुमा करके। उससे क्या होगा, बराबर ही इक्वली टाइट होगा और अच्छे से बीट पकड़ेगा, वो अपने घाट से छोड़ेगा नहीं। अब इसको जो बीट है, ये बीट को इसका एडेप्टर में लगाएंगे। अब देखिए ये लगाना बहुत ईजी है, आराम से पुश कर दीजिए, चला जाएगा वो। अब इसको हम लोग टेस्ट करेंगे कि काम कैसे कर सकते हैं। तो कोई भी एक मशीन लेते हैं, स्क्रू खोल के दिखाते हैं आपको डेमो कि कैसे ये खुल सकता है और कैसे टाइट हो सकता है। तो कुछ भी चीज़ खोल सकते हैं, स्क्रू भी खोल सकते हैं, रिंच का नट बोल्ट भी खोल सकते हैं, ड्रिल भी कर सकते हैं, बहुत काम कर सकते हैं। जो एक नॉर्मल काम होता है वो भी कर सकते हैं, प्रोफेशनल काम भी कर सकते हैं। देखिए इसको इस तरह से स्क्रू में लगाएंगे और मशीन को चालू कर दिए, बस खुल जाएगा बहुत आराम से। ये हैमर मोड था, नॉर्मल मोड कर दिया अभी। अभी देखिए ये स्क्रू पूरा खुल गया।
फिर इसे से टाइट भी कर सकते हैं। रोटेशन चेंज कर लिए, अब उसको लगा दिए और टाइट हो गया। बहुत ही इजी है। तो बहुत ही इजी के साथ सब काम कर सकते हैं आप। किसी एक्स्ट्रा मिस्त्री का ज़रूरत नहीं है, घर में आप रखें मशीन और आपका काम होना शुरू हो गया। खोलना लगाना भी बहुत आसान है, जब ज़रूरत पड़ा निकाले, यूज़ किए और वापस इसी डब्बा में रख दिए। और इस डब्बे में रहेगा तो सेफ भी रहेगा, कुछ लॉस्ट होने का भी डर नहीं है। देखिए ये जो बीट है ना, ये बीट का घाट है, इसमें आराम से बीट बैठा करके रख सकते हैं। इसमें बीट सब लॉस्ट भी नहीं होगा। और सबका अलग अलग खाना बना हुआ है, हर जगह उसका स्पेस बना हुआ है, उस हिसाब से लगा सकते हैं। तो नॉर्मल अभी एक बीट को भी टाइट करके दिखाते हैं कि कैसे टाइट होता है। सेम प्रोसेस वही है, तीनों होल में बराबर घुमा करके टाइट करेंगे। उससे क्या होगा कि बीट अच्छा से पकड़ेगा और हम लोग छेदा करेंगे तो फिर वो निकलेगा नहीं। अगर आपके मन में भी कोई डाउट हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप मुझसे सवाल कर सकते हैं या मेरा व्हाट्सएप नंबर पे मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।